How to fix OnePlus Nord N100 call not sent problem. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube channel पर। तो दोस्तों, अगर आपके मोबाइल पे भी कॉल करते वक्त कॉल नॉट सेंड का प्रॉब्लम आते हैं तो आप कैसे इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं, आज के इस वीडियो पर मैं आपको कुछ सॉल्यूशन बताने वाला हूँ जिसके मदद से आप अपने प्रॉब्लम को फिक्स कर पाओगे। ठीक है, यहाँ पे दोस्तों कभी कभार क्या हो जाता है, नेटवर्क प्रॉब्लम की वजह से भी ऐसा होता है, या फिर काफ़ी जो है रात से आप जब कॉल करते हैं तब भी ऐसा होता है। ठीक है, तो आपको क्या क्या चीज़ करना है, कैसे कैसे सॉल्व होगा प्रॉब्लम, ये मैं आपको इस वीडियो पे बताऊंगा। तो वीडियो के साथ अंत तक बने रहिए, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करते हुए bell icon को क्लिक करें। अगर आप ऑनलाइन पैसा कमाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों, अगर ऐसा कोई भी प्रॉब्लम होते हैं, सबसे पहले आप थोड़ा सा रेस्ट कीजिए, मोबाइल को रिस्टार्ट कीजिए। रिस्टार्ट करने के बाद दोबारा से ट्राई कीजिए। अगर प्रॉब्लम सॉल्व होते हैं तो ठीक है, अगर नहीं होते तो जाइए सेटिंग, फ़ोन सर्विस सर्च कीजिए, इसको अपडेट कर दीजिए। अपडेट मैंने ऑलरेडी किया था, लेकिन दोबारा से अपडेट आ चुका है, तो आप भी अपडेट कर लेना। उसके बाद चेक करके देखें, अगर प्रॉब्लम सॉल्व होते हैं तो ठीक है, अगर नहीं होते तो जाइए सेटिंग। उसके बाद आपको मिलेगा यहाँ पे ऐप एंड नोटिफिकेशन, तो यहाँ पर जाइए और यहाँ पे जाने के बाद आपको फाइंड आउट करना है सी ऑल ऐप्स पर जाके फ़ोन सर्विसेज। ठीक है, तो आपको यहाँ पे नीचे फ़ोन सर्विसेज पर जाना है, स्टोरेज पर क्लिक करना है, क्लियर स्टोरेज पर क्लिक करते हुए ओके कर देना है और उसके बाद बैक करना है, मोबाइल को रिस्टार्ट करना है, दोबारा से चेकआउट करके देखना है, आपका प्रॉब्लम फिक्स्ड हो जाएगा। अगर फिक्स हो जाता है तो ठीक है, अगर नहीं होते तो मोबाइल को यहाँ पे, ठीक है, मोबाइल के जो नेटवर्क सेटिंग है उसको रीसेट करें। उसके लिए नीचे पे जाइए सेटिंग पर और उसके बाद सिस्टम पर क्लिक करके आपको क्लिक करना है reset option, reset WiFi mobile and Bluetooth. उसके बाद सिम सेलेक्ट करना है और रीसेट सेटिंग पर क्लिक करना है। उसके बाद मोबाइल पासवर्ड भर के नेटवर्क सेटिंग को रीसेट कर देना है। उसी के साथ आपका प्रॉब्लम भी फिक्स हो जाएगा। अगर प्रॉब्लम फिक्स हो जाता है तो ठीक है, अगर नहीं होते तो मोबाइल को सेफ मोड पे रिबूट कर लीजिए। उसके लिए पावर बटन को प्रेस एंड होल्ड करके रखना है, पावर ऑफ के स्विच को दो सेकंड क्लिक करना है और ओके कर देना है। उसके बाद चेक करके देखें, अगर सॉल्व हो जाता है प्रॉब्लम तो ठीक है, अगर नहीं होते तो मोबाइल की सिम को इजेक्ट और इंसर्ट भी करके देख सकते हैं। ठीक है, तो ये सारे चीज़ यहाँ पे फॉलो कीजिएगा। वाईफाई नेटवर्क पे जाइए, सिम एंड नेटवर्क को ओपन कीजिए, प्रीफर्ड नेटवर्क टाइप पर जाके नेटवर्क को फोर जी पर सेट कीजिए या फिर आप टू जी पर सेट करके बाद में फोर जी स्विच कर सकते हैं। ठीक है, उसी के साथ दोस्तों आप जाइए अपने सिम कनेक्शन पे वोल्ट को इनेबल कीजिए, नेटवर्क ऑपरेटर पर जाके आप नेटवर्क को मैनुअल नेटवर्क आप सेलेक्ट करके देख सकते हैं।
ऑटोमेटिक को बंद करने से मैनुअल नेटवर्क मिलेगा। अगर मैनुअल नेटवर्क सेलेक्ट कर रखा है तो ऑटोमेटिक सेलेक्ट कर लीजिएगा। तो इस तरीके से नेटवर्क सिलेक्शन करके आपका प्रॉब्लम आप सॉल्व कर सकते हैं। तो ये था दोस्तों कॉल नॉट सेंड का सॉल्यूशन। इससे डेफिनेटली आपका प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगा। अगर सिम वन पे ये प्रॉब्लम आ रहा है तो सिम को भी स्विच कीजिए अपने स्लॉट में। अगर सिम वन पे आपका सिम है तो उसको सिम टू पे सेट कीजिए और उसके बाद ट्राई करके देख सकते हैं। ठीक है, तो ये कंप्लीट सॉल्यूशन मैंने आपको दे दिया है। साथ ही साथ मोबाइल सॉफ्टवेयर अपडेट नहीं है तो मोबाइल सॉफ्टवेयर को अंत पे अपडेट जरूर कीजिएगा। आज के लिए बस इतना ही। उम्मीद करते हैं वीडियो आपको पसंद आएगा। Thanks for watching.